Welcome to Priyanshi study point. Hello दोस्तों, सामान्य ज्ञान के इस वीडियो में आपका स्वागत है। ये प्रश्न सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है, एशिया में मातृ मृत्यु दर किस देश में उच्चतम है? एशिया में मातृ मृत्यु दर किस देश में उच्चतम है? तो बांग्लादेश में जो है एशिया में, एशिया जो है यानी बांग्लादेश जो है ये एशिया में पड़ता है, तो बांग्लादेश में जो है मातृ मृत्यु दर सबसे उच्चतम है। हमारा अगला प्रश्न है, भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, यूपी ट्रिपल एस सी में पूछा गया है। तो इसका जनक जो है भूगोल के जनक को हिकाइटियस कहा जाता है। भूगोल के जनक को हिकाइटियस कहा जाता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, बागानी कृषि की प्रमुख विशेषता क्या है? बागानी कृषि की प्रमुख विशेषता क्या है? तो एक फसली उत्पादन को बागानी कृषि कहते हैं। बागानी कृषि कृषि को जो है एक फसली उत्पादन कहते हैं, यानी ये जो है सिर्फ साल भर में जो है केवल एक बार जो है फसल पैदा करती है। जैसे हमारा हो गया वो अरहर हो गया, तो अरहर जो है ये बागानी फसल है। हमारा अगला प्रश्न है, न्यूजीलैंड के निवासियों को किस नाम से जाना जाता है? न्यूजीलैंड के निवासियों को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको क्वीज नाम से जाना जाता है। न्यूजीलैंड के जो निवासी हैं उनको हम क्वीज नाम के क्वीज नाम से जानते हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वर्णिम पैगोडा का देश, स्वर्णिम पैगोडा का देश के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, स्वर्णिम पैगोडा के देश के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? तो म्यांमार को हम स्वर्णिम पैगोडा भी कहते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, सूर्य प्रकाश धरती तक पहुंचने में कितने मिनट लेता है? यानी सूर्य का जो प्रकाश है ये धरती यानी पृथ्वी तक पहुंचने में जो है कितना समय लेता है? तो 8.3 ये समय लेता है, यानी 8.3 इतना समय लेता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, क्वेकर सिटी के उपनाम से कौन सा नगर जाना जाता है? क्वेकर सिटी के उपनाम से कौन सा नगर जाना जाता है? तो फिलाडेल्फिया जो है ये फिलाडेल्फिया ये क्वेकर सिटी के नाम से फिलाडेल्फिया जाना जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई है? हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई है? तो टेथिस भूसन्नति से हुई है हिमालय की उत्पत्ति। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, प्लूटो क्या है? प्लूटो जो है ये क्या है? तो एक बौना ग्रह। प्लूटो जो है ये एक बौना ग्रह है। हमारा अगला प्रश्न है, जनसंख्या वृद्धि का सर्वाधिक प्रतिशत जिस महाद्वीप के देशों में देखा गया है, जनसंख्या वृद्धि का सर्वाधिक प्रतिशत जिस महाद्वीप के देशों में देखा गया है वह कौन सा है? तो एशिया जो है ये जनसंख्या वृद्धि का सर्वाधिक प्रतिशत वाला जो है महाद्वीप है। एशिया एक महाद्वीप है, और यहाँ पर जो है सबसे अधिक जनसंख्या वाले देश हैं, जैसे हमारा हो गया चाइना हो गया, हमारा इंडिया है, तो यहाँ पर जो है सबसे अधिक जो है जनसंख्या है। अन्य महाद्वीपों की अपेक्षा जो है एशिया महाद्वीप में सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि है और यहाँ प्रतिवर्ष जो है सबसे अधिक जो है जनसंख्या की वृद्धि होती है। हमारा अगला प्रश्न है, पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का क्या नाम है? इस प्रश्न को हमने अगले वीडियो में भी डिस्कस किया है। पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का क्या नाम है? तो शुक्र नाम है। पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का नाम जो है शुक्र है। हमारा अगला प्रश्न है, सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो सूर्य को जो है सौर मंडल का जन्मदाता कहा जाता है। सूर्य को सौर मंडल का जन्मदाता कहा जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ कौन सा है? पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ कौन सा है? तो निकेल। निकेल जो है ये पृथ्वी के केंद्र में पाया जाता है और ये एक चुंबकीय पदार्थ है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, किस देश को वनों का देश कहा जाता है? किस देश को वनों का देश कहा जाता है? तो कांगो प्रजातांत्रिक गणतंत्र को जो है वनों का देश कहा जाता है। कांगो प्रजातांत्रिक गणतंत्र को वनों का देश कहा जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, जावा और सुमात्रा द्वीप किस नदी में, किस देश में है? जावा और सुमात्रा द्वीप, सुमात्रा द्वीप जो है किस देश में है? तो इंडोनेशिया में है। जावा और सुमात्रा दोनों जो है एक द्वीप हैं और ये जो है इंडोनेशिया में स्थित है। हमारा अगला प्रश्न है, किस ग्रह को संध्या का तारा कहते हैं? किस ग्रह को संध्या का तारा कहते हैं? तो शुक्र को जो है ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, शुक्र को जो है संध्या का तारा कहा जाता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, जायरे का आधुनिक नाम क्या है? जायरे का आधुनिक नाम क्या है? तो कांगो गणराज्य है। कांगो गणराज्य जो है ये जायरे का आधुनिक नाम है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित हिमानी नियंत्रण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित हिमानी नियंत्रण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो डेली ने किया है। हमारा अगला प्रश्न है, स्पेन की मुंबई के नाम से कौन प्रसिद्ध है? स्पेन की मुंबई के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो ये बार्सिलोना जो है ये स्पेन की मुंबई के नाम से बार्सिलोना प्रसिद्ध है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, व्यापारिक पवनें कहाँ से चलती हैं? व्यापारिक पवनें कहाँ से चलती हैं? तो ये उपोषण उच्च दाब से व्यापारिक पवनें चलती हैं। व्यापारिक पवनें जो है ये उपोषण उच्च दाब से चलती हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, पेरिस शहर किस नदी के तट पर स्थित है? पेरिस शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो सीन नदी के तट पर जो है पेरिस शहर स्थित है। पेरिस शहर सीन नदी के तट पर स्थित है। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए। अगर आपने आप, अगर आपके मन में कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या कोई भी प्रश्न आपको समझ ना आया हो तो आप कमेंट करके उस प्रश्न के बारे में पूछ सकते हैं। हमारी टीम कोशिश करेगी कि जल्द से जल्द आपको उस प्रश्न का उत्तर सही पूर्वक दिया जाए। आई होप दोस्तों ये प्रश्न आपको समझ आएंगे और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे channel Priyanshi study points YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की सभी नोटिफिकेशंस आपको तुरंत मिलते रहें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं।